फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube study channel shipra Tire पर। दोस्तों, आज हम जानेंगे सिंधु सभ्यता के तथ्यों के बारे में। जिन्होंने भी हमारा पहला और दूसरा वीडियो नहीं देखा है जिसमें सिंधु सभ्यता के शहरों की डिटेलिंग है, तो उसको पहले दोस्तों देख लें। उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी जाएगी और अगर आप चाहें तो डायरेक्ट आई बटन पर क्लिक कर कर भी वीडियो देख सकते हैं। आइए दोस्तों, सिंधु सभ्यता के कुछ तथ्य, फैक्ट्स के बारे में जानते हैं। हड़प्पा सभ्यता के किसी भी स्थल से दोस्तों मंदिर के अवशेष नहीं मिले हैं। उस समय मंदिर नहीं हुआ करते थे। सेकंड पॉइंट देखें, हड़प्पा, कालीबंगन, मोहनजोदड़ो, ये तीनों सिंधु सभ्यता के शहर हैं। यहाँ का नगर नियोजन एक समान था। नगर नियोजन एक समान था मतलब यहाँ पर रहने की व्यवस्था, आवागमन, रोड, ये सब एक जैसी थी। कालीबंगन ही ऐसा एकमात्र शहर था सिंधु सभ्यता का जहां पर जल प्रणाली नहीं थी। दोस्तों, यहाँ पर प्रमुख मार्गों को समकोण में काटा जाता था। समकोण मीन्स ये जो आप यहाँ पर पिक्चर में देख सकते हैं, लाइक चौराहा। नालियां ढकी होती थी, ईंटें जिप्सम तथा मिट्टी को पक्का करके प्रयोग में लाई जाती थी। नगर पालिका की व्यवस्था थी। शासन या तो प्रशासन या पुरोहित, पुरोहित यानी पंडित द्वारा किया जाता था। यहाँ का समाज मातृसत्तात्मक समाज था। इसके साक्ष्य मोहरों पर अंकित चित्रों से प्राप्त हुए हैं। सिंधु सभ्यता के अंतर्गत नॉन वेजिटेरियन और वेजिटेरियन, शाकाहारी और मांसाहारी लोग दोनों थे। मनोरंजन के लिए नृत्य, शिकार, पासे का खेल, चौपड़, पशुओं की लड़ाई आदि किया करते थे और कपड़ों में सूती और ऊनी कपड़े पहना करते थे। जैसे कि हम आज की बात करें, आज एक घर में किचन, बाथरूम, गार्डन, बोरिंग सब हुआ करती है। आज से चार हजार साल पहले की सिंधु सभ्यता में भी यही हुआ करता था। प्रत्येक मकान में एक रसोई घर, किचन, स्नानागार, बाथरूम, आंगन, गार्डन, कुआं, बोरवेल होता था। मोहनजोदड़ो से प्राप्त एक मुद्रा पर एक मुख वाले पुरुष, उसके सिर पर तीन सिंह, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं फोटो में, तीन सिंह, उसके बाईं ओर, बाईं दोस्तों ये लेफ्ट की ओर एक गेंडा और भैंसे की तस्वीर और राइट और हाथी और बाघ थे। दोस्तों, जॉन मार्शल, जॉन मार्शल जिन्होंने आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया पुरातत्व विभाग की स्थापना की थी, इन्होंने इस पुरुष को पशुपतिनाथ या शिव के समकक्ष माना है या समान माना है।
यहाँ से स्वास्तिक चक्र और सूर्य पूजन के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। यहाँ के लोग सूर्य की पूजा करते थे और स्वास्तिक चक्र, दोस्तों, स्वास्तिक चक्र जिसको आप साथिया बोलते हो, ये वही है। स्वास्तिक चक्र बोला जाता है साथिया को। स्वास्तिक चक्र और सूर्य पूजन के साक्ष्य प्राप्त हुए थे यहाँ से। दोस्तों, धार्मिक अवसरों पर नृत्य और संगीत किया करते थे। धार्मिक अवसर उनके लिए फ़सलें आना बारिश होना, यही सब उनके लिए धार्मिक अवसर हुआ करते थे। उन पर वे नृत्य और संगीत किया करते थे। हड़प्पा के निवासी प्रकृति की भी पूजा करते थे। दोस्तों, सिंधु सभ्यता में एक बहुत अच्छी चीज़ थी कि इंसानों को जिस भी रूप में कोई चीज़ मिलती थी, मान लीजिए कि प्रकृति के रूप में हवा, खाना, सब कुछ जो मिलता था, जैसे सूर्य से किरण मिलती थी, तो वे लोग उसको पूजा करते थे और उसका आदर किया करते थे, सम्मान किया करते थे। हड़प्पा, जैसे कि अपन बात करें कि खेती के लिए बैलों की आवश्यकता होती थी पुराने टाइम पे, तो वो लोग उसकी भी पूजा करते थे, प्रकृति की पूजा करते थे, पेड़ों की पूजा करते थे, सूर्य की पूजा करते थे। अर्थात उनको जीवन में जो भी चीज़ मिलती थी उसकी वह पूजा किया करते थे। हड़प्पा के निवासी प्रकृति की भी पूजा करते थे। एक मूर्ति पर एक स्त्री के गर्भ से निकलता हुआ पौधा बताया है, जो कि पृथ्वी की उर्वरता की देवी के रूप में माना जाता है। दोस्तों, यहाँ से मातृ देवी और वृक्ष पूजा के साक्ष्य भी मिले हैं। जैसा कि मैंने अभी आपसे बोला था कि जैसे उनको फल, फ्रूट्स वगैरह सब मिलते थे, तो वो वृक्ष पूजा भी करते थे, पेड़ों की पूजा भी किया करते थे। कुबड़ वाले सांड अर्थात नंदी जी की विशेष पूजनीय थे, क्योंकि वह सबसे ज्यादा खेती में इस्तेमाल लिए जाते थे। हड़प्पा सभ्यता की लिपि को अभी तक पहचाना नहीं गया है। इसका कारण वह लेफ्ट से राइट और राइट से लेफ्ट, अर्थात बाईं से दाईं और दाईं से बाईं की ओर लिखी जाती थी। अर्थात दोस्तों, ये पहले ऐसे लिखते थे और फिर उसके बाद यहाँ नीचे से ही यहाँ से ऐसे लिखते थे और फिर ऐसे right to left, left to right लिखते थे। इस वजह से दोस्तों अभी तक इनकी लिपि पहचानी नहीं गई है। सिंधु सभ्यता के विनाश का संभवतः सबसे प्रभावी कारण बाढ़ बताया गया है दोस्तों। माना जाता है कि कई बार भूकंप और सत्रह से ज्यादा बार बाढ़ आने के वजह से सिंधु सभ्यता समाप्त हो गई। सिंधु सभ्यता समाप्त होने के 250 साल बाद वैदिक सभ्यता आई। दोस्तों, वैदिक सभ्यता के बारे में हम बाद में पढ़ेंगे। ये था सिंधु सभ्यता के बारे में थोड़ी जानकारी। अगले वीडियो में दोस्तों आपको बताया जाएगा बहुत सारे अलग-अलग क्वेश्चंस जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के हिसाब से आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो हड़प्पा सभ्यता के जितने भी क्वेश्चंस आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं वो हमारे अगले वीडियो में मिल जाएंगे। दोस्तों, हमारे साथ बने रहने के लिए, आगे वीडियो आपके मोबाइल पर नोटिफिकेशन लाने के लिए हमारे चैनल shipra Tire को सब्सक्राइब करें और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और आगे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you दोस्तों।